कोई जानता भी है कि चावल का एक दाना तैयार होने में कितना समय लगता है नहीं जानता 120 दिन 120 दिन तक जब एक किसान का पसीना उस धान के खेत की मिट्टी में बून बून मिलता है तब जाकर अन्न पैदा होता है और ये भी बता दू कि हमारे देश में खाना बर्बाद नहीं किया जाता अगर वही देश किसानों को बर्बाद होता देखता रहे तो फिर हम किस के पस जाएंगे खाना खिलाने वाले से कहा जाता है अन्न दाता सुखी भवतू ये अन्न दाता है कौन? खाना पकाने वाला या परुसने वाला नहीं है अन उगाने वाला है और ये खेती जैसा उपहार इश्वर ने हमें दिया है सेल फोन के बिना हम जिन्दा रह सकते हैं टीवी और एसी के बिना भी हम लोग जिन्दा रह सकते हैं जो टीवी और एसी बनाते हैं, वो करोड़ों पती है, लेकिन अन उगाने वाला वो गरीब किसान, इतनी खड़ी महनत और धूप में पसीना बहाने के बाद दिन दिन भरीब होता जाए, फैक्टरीज लगाना गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, लेकिन खेतों को बरबाद करके कितनी ही पथ्रीले जमीने हैं, क्यों? क्योंकि वहाँ पर पानी नहीं है, इसलिए खेती करने में इतनी परेशानी उठानी पड़ती है, जरा सोच कर जवाब दीजे कि किसान पानी लेने कहा जाएगा? इस देश में बिछले 10 साल में, 1,71,105 से जादा किसान आत्मत्या कर रहा है, ये जानते हैं कि आप? लेकिन सचाई यही है, जहां माथ इतनी सस्ती है, वो देश कभी आगे नहीं बढ़ेगा सर, तकरीवन 10 लाग से जादा किसान अपना पेट पानने के लिए गाउं छोड़कर शहर में मजदूरी करने आ जाता है, जो हमारे देश की रीड की ह वो बिल्डिंगों में चौकी दारी करता है, जो किसान हमारा भगवान ने अन्नदाता कहलाता है, वही मंदिरों के सामने भीक मांगता फिर रहा है, बादों पर मज जाईए, जमीन पर आ जाईए, एक कॉर्परेट पे काम करने वाला हजारों करोन का उधार लेकर विदेश बाद गया और वहां बैटकर विदेशी शराप पी रहा है, सिर्फ पांच या दस हजार उधार लेने वाला किसान जहर पीकर अपनी जमीन पर जान दे रहा है, इन कॉर्परेट्स की कालिक करतूतों की वज़र से हमारी हर्याली जली जा रही है, खेट सीचने वाली नदिया फैक्टरी से निकलने वाले गंदे बादी से जरीली होती जा रही है, ये मल्टी नैशनल कमपनीज की मशीने हमारी खेटी वाली जबीन पर कबजा करके उन्हें खत्ब करती जा रही है, पर ये दिखाई नहीं देता, इन फैक्टरीस की बात कर रहे हैं, सारे हेल्दी अगर हमारे गाउं की समस्याओं को आप लोगोंने नजर अंदास किया, तो एक न एक दिन, हर गाउं हमारे गाउं जैसा ही बन जाएगा, समल जाएए आप लोग, अगर ये मीडिया कोशिश करें, तो ये दुनिया हिला के रखते हैं, वो ताकत है आप में, अब लोगों के दर्द को आपको बताने के लिए आपको परेशान किया, उसके लिए माफी चाहिए, अगर आपको कि ये सही है, तो हमें न्याय दिलाने के लिए हम सब की मदद कीजिए